काहे करत अठ राधा संग तूम चलो कुल चैन में रास रची है चलो कुल चैन में रास रची है तुम बिन हम को कचुना है भाये माहक सब तरसा आ रही सब सके आ समझा आ रही सब सके आ समझा आ रही सब सके आ समझा पाया लिया बाजरे मुरा सया में तोरे संग न जाबंगी एली आली मोरी सास नानद और दोरा नीचे ठानिया लोगवा नगर के चर चाकरे मारे टो न पाया लिया बाजरे मुरा सया में तोरे संग न जाबंगी जाबंगी बिनो दपिया ऐसी धीट धिटाई काहे काहे बरे चोरी कर कंगनी मुरक गई चूरिया किसक गई साची में कहत पईया पर बिनती करत अब तोरे संग न जाबंगी एली आली मोरी सास नानद और दोरा नीचे ठानिया लोगवा न गर के चाबंगी बिनो दपिया ऐसी धीट धिटाई काहे काहे बरे चोरी कर कंगनी मुरक गई चूरिया किसक गई साची में कहत पईया पर बिनती करत अब तोरे संग न जाबंगी एली मोरी सास नानद और दोरा नीचे ठानिया लोगवा न गर के चरचा करे मारे टोन पाय लिया बारे पाय लिया बाजे पाय लिया बारे नमस्कार रागगिरी वीकेंड इंटर्व्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है और आज स्क्रीम के दूसरे हिस्से में आपको दिखाई दे रहे हैं अमीर दुबडे जी बहुत ही गुणी गायक है और जिन गुरुओं से इनको आशिरवाद मिला है जिन गुरुओं से इनको सिक्षा मिली है तालीम मिली है वह गुरू भी बिलकुल विलक्शन रहे हैं तो इस बाचीत में हम समीर जी के संगीत सफर के साथ एक खिरकी खोलेंगे उन गुरुओं को समझने की भी लेकिन शुरुवात करते हैं पारंपरिक तहीके से समीर जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार समीर जी सबसे पहला प्रश्ण जो बहुत ही मतलब जिसको कहते हैं जैसे पहला प्रश्ण तो यही होता है हमेशा कि आपका संगीत सफर शुरू कैसे हुआ तो वह बताएं उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे ठीक है जैसा कि आपने कहा कि इंटर्वीव का पहला प्रश्ण है तो जवाब भी वैसे हैं बच्पन से मैं गाता रहा हूं जब मैं एक्चुली मैं तीन-चार साल का था तब मेरी माने ये नोटिस किया कि मैं गा सकता हूँ तो मेरी माता जी डॉक्टर सुनीती दुबड़े वो एक उम्दा गाई का थी जिन्होंने एक्चुली शादी से पहले गाना विशारत तक सीखा था 1952 में वो विशारत हुई थी उसके बाद में जैपुर घरानी की सुप्रसिद्ध गाई का कमल तामबे जी के पास उन्होंने आगे की शिक्षा प्राप्त की थी लेकिन वो जैसे परमपरिक परिवारों में होता है वैसे शादी के बाद गाना जारी रखना उनके लिए संभव नहीं हुआ था और फिर जैसे ही मेरा एक हुनर उनको थोड़ा सा उसका अंदजा आया तो उन्होंने कहा कि आप इसी में काम करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा और फिर मैं सीखना देरे-देरे चालू किया एड़ी एज अफ तैन मैं मेरे पहले गुरु पंडित राम माटे जी के पास पहुंच गया वो मेरे स्कूल में मेरे संस्कृत के एक शिक्षक थे विसुभव गुरुजर करके तो वो उनकी एक बहुत ही बहतरीन आवाज उनकी रही और वो हमारे संगीत के शिक्षक भी थे तो उन्होंने देखा कि मैं अच्छा और ठीक ठाक गा लेता हूं तो उन्होंने उनके गुरुजी थे राम माटे सर तो उनके पास मुझे वो लेकी गए और फिर वहाँ से सीखना जो शुरू हुआ वो अभी तक चल रहा है लगाता है अब च्वालीस साल हो गए तो सीखी रहा हूं नहीं बिल्कुल ये तो कोई भी कला मतलब उसमें सिर्फ शास्त्रिय संगीत को मैं नहीं जोड़ता हूं कोई भी कला जब आप फुरी शिद्दत से उसमें डूब ना चाहते हैं तो फिर तो बर्सों बरस का वह पोरा सफर है ही इसमें तो कोई दोराए ही नहीं है अब समीर जी मैं ये भी समझना चाहूंगा कि मा के बारे में आपने बताया कि चुकि वो शादी के बाद परस्यू नहीं कर पाई अपने म्यूजिक को तो कहीं न कहीं उनका जो एक सपना रहा होगा वो उन्होंने आपकी आँखों से आगे देखना दूरी है पिता जी का रवया कैसा रहा पिता जी की तरफ से कितना इस पर सपोर्ट मिला देखें पिता जी मेरे जो थे वह वह भी शिक्षक थे प्रोफेशन लेकिन वह पब्लिशर भी थे उनका पैशन था और उसके चलते उन्होंने अपनी एक संस्था बनाए थी कियदार प्रकाशन नाम की जो की मुलतहा गणित और अंग्रेजी यह दो जो कॉमन एनिमीज हैं बच्चों के उसकी किताबे वह बनाते थे और उस जमाने में टेक्सबुक्स जो थे वह प्राइवेट थे उसका सरकारी करन नहीं हुआ था तो हमारी किताबे काफी सारे स्कूलों में वह कंपल्सरी हो गई थी तो वह बिजनेस बहुत अच्छे से समाल रहे थे तो रुभागिवेश वह किसी एक्सिडेंट के बाद उनको वह पूरी तरह से बेड़िडन हो गए 1972 से लेके आंते तक वह बेड़िडन थे लेकिन वह पूरा मतलब 2004 तक लगब 32 साल वह बिस्तर पे थे लेकिन वह अच्छे से अपना बिजनेस समालते थे उनके मन में मेरे प्रती चिंता यही थी कि तू गाना बजाना सीख रहे वो तो ठीक है तो पेर की बारा के और रात की आठ की क्या व्यवस्ता तो मैंने उनको यह जवाब दिया था कि देखिए पिताजी मैं सीख तो उसकी व्यवस्ता भी हो जाएगी और इश्वर की कुर्पा है गुरु लोगों की कुर्पा है कि उनके अनुगमपा से मैं अभी तक तो ठीक ठाक खापी रहा हूं मेरा सिर्फ नाम ही दूबले हैं वैसे भरवक्कम हुए तो समीर जी यह जो आपने अभी एक लाइन में बहुत ही बहुत सारे बच्चों का जो कष्ट आपने शेर कर दिया कि अंग्रेजी और गणित जो दो सबसे कॉमन दुश्मन होते हैं तो यह आपके भी दुश्मन रहे या आपने इनको कुछ चुकी पिता जी का ऐसा काम था कि आपने कुछ पठा के रखा था इन दोनों द दसवी के बाद मेरी पहली प्रदिक्या यह थी कि गणित छोड़ूंगा तो वैसे मैंने किया मैंने आर्ट्स में दसवी के बाद एडमिशन लिया और पहला काम किया गणित को छोड़ दिया क्योंकि वो साइन कॉस्ट टैन थिटा और ट्रिग्नॉमेट्री और पता नहीं दुनिया बर की चीजें जो मेरे मेरे लिमिटेड बुद्धी के चलते वो मेरे पल्ले नहीं पड़ती थी और सुरों का ऐसा लगाव लगने लगा था तब तक कि और कोई चीज अच्छी भी नहीं लगती थी तो इसलिए फिर वो छोड़ दिया मैंने गणित आपको साइन क स्थीटा में भी मुझे लगता है कि कोमल तीवर और सुरी दिखाई देते रहे होंगे यह समझना मतलब हाला कि मैं बिल्कुल आपको किसी भी तरह से पिता जी की स्मृतियों में डालकर मतलब इस इंट्रव्यू को गमगीन नहीं करना चाहता या आपको दुखी नहीं करना चाहता लेकिन इस चैलेंज को समझना चाहता हो इतने लंबे-लंबे समय तक आपने बताया कि पिता जी बेट रिड़न रहे उसमें और जो बातचीट से भी समझ में आ रहा है कि ऐसा कोई पैसे का ऐसा भी कोई बहुत बड़ा फ्लो नहीं था कि कोई दिक्कत नहीं है पैसा बहराएगर में ऐसे में मा के लिए कितनी बड़ी चुनौती रही होगी कि बच्चे को संगीत में डालना जबकि ये चैलेंज है ये चैलेंज तो आज भी है न कि आप शास्त्रे संगीत सीख तो रहे हैं रोटी कहां से आएगी खाना कहां से आएगा बच्चों की फीस कहां से आएगी ऐसे में जब माने ये डिसाइट किया होगा आज जब आप अभी कह रहे थे कि मतलब अच्छा ही चल रहा है ईश्वरी क्रिपा से सब ईश्वर की क्रिपा के साथ साथ मुझे लगता है कि मा की उस संघर्ष मा की उस चनौती को हर रोज याद करते हों गया बिलकुल मतलब ये तो मैं हर किसी को यही बताता हूं कि मेरे पिछले जन्मों का कुछ अच्छा कर्म होगा जिसकी वजह से मुझे ऐसे माता-पिता मिले क्योंकि मेरे पिता जी हलाकि वो बीमार रहते थे लेकिन उन्होंने किसी भी तरह से कभी भी हार नहीं मानी वो जूचते रहे अंत तक और बहुत जबरदस्त आप विपदाएं देखी उससे निकल के वो बाहर आये फिर से खड़े हो गए तो और माता जी का मेरे जीवन में स् से कर रहा है तो उन्होंने कभी उसको लेके मुझे टोका नहीं कि अरे तु पैसा कब कमाने लगेगा घर के हालत तो देखो वगेरा वगेरा ऐसे कभी बाते नहीं हुई कि on the contrary वो यही कहती थी कि तु लगन से रियास करता रहे चीज़े होती रहेंगी जब आप जैसा कहते हैं कि आगर आप किसी चीज़ को दिल से करो तो पूरी काइनात उसको सही करने में जुट जाती है तो वैसे ही कुछ हुआ और मता पिता का बहुत आशिरवाद रहा और इसे जैसे में गाने में धिरे-दिरे मेरा काम बढ़ता गया तो पिता जी भी बहुत खुश हुए उन्होंने भी मुझे बोला कि मैं शुरुवात में मेरे मन में यह दुविदा रहती थी कि यह क्या कर रहा है मेरा बच्चा लेकिन बाद में अब तो ठीक है तु जो कर रह है वो सही है तेकिन इसको छोड़ना मत किसी भी हालत में इसलिए मैं यह भी बोलता हूँ हूँ वह कि कर कोई बाधा आजाय विपता आजाय तो गाना खोड़ दे और कुछ काम कर लें ऐसे मेरे से नहीं होगा, यह जो जिद है, यह जो पैशन है, यह मेरी माता-पिता की देन है, नहीं, इसके बाद इश्वर भी कोई चीज है, कोई तो परम शक्ति है, समीर भाई की मतलब ऐसा आपको सोचने की मुझे लगता है, बिल्कुल जरूरत भी नहीं है, कि कोई अब ऐसी च चुनौतियों की वज़े से लेकिन फिर जब वह इम्तहान प्रवापार हो गए तो फिर भगवान और भी लोगों के इम्तहान लेगा सिर्फापी का इम्तहान क्यों लेगा मुझे यह भी बताईए समीर जी कि जब जब वह भी तो समय आया होगा जब तै किया होगा कि नई अपनी साधना पर अपने संगीत पर इतना भरोसा है कि मैं अगर आज पूरे भारत में मुझे आइडिया नहीं है लगिन अगर मैं एक संख्या बोलू कि डिर दो लाख लोग गाना गा रहे हैं तब भी मैं उसमें अपनी जगा बना लूँगा मैं अपना जीवन यापन इस कला के माद्यहम से कर लूँगा वो समय जीवन के किस उम्र के दोरान आया और फिर उसको लेकर किस तरह से आगे बढ़े देखिए मैं मतलब लगभक मेरा मास्टर पॉलिटिकल सैंस में पूरा हुआ था चुकि पॉलिटिकल सैंस मेरी और एक पैशन रही है राजिशास्तर से मेरा लगाव है और मैं अभी भी उन सारी चीजों में बहुत रुची रखता हूं तब मुझे ये अंदाज आने लगा था कि गाने गाने बजाने में अगर काम करना है तो कितना उसमें मुश्किल होगा या आसान होगा या क्या करना पड़ेगा तो उसकी लगभग नाइंटी नैंटीवन में मैंने जब पाहर गाना प्रेजेंट करना शुरू किया मेरे गुरू जी की पर्मिशन से तो उसके ब बहुत मैं comfortable feel करता हूं अपने आपको, दो तानपुरे के बीच में बैठ जाता हूं, तो ऐसे लगता है कि यही मुझे करना चाहिए, तो यह जब अंदर से मेरी एक conviction डेवलप हुई, उसके बाद मुझे इस तरह से कभी पैसे के चिंता मैंने की भी नहीं और मुझे जरूरत भी नहीं पड़ी, चूंकि मैं merit holder student था, तो कुछ ना को scholarship मिल जाती थी, कोई prize money मिल जाता था, तो और कोई ऐसे विशेश कोई आदते भी नहीं थी मुझे, और ना है अभी भी, तो खर्चा पानी अपनी मर्यादा में रखना ये मैंने बच्पन से सीखा भी था, तो वो हो जाता था, और मैं ये भी देख रहा था कि मेरी तीन भेने हैं बड़ी, तो तीनों भेनों ने अपने अपनी जीवन को किस तरह से बांधा है, सवारा है, वो किस तरह से कुछ जॉब करके, कुछ करके अपना जीवन चला रही है, तो उनी से प्रेरणा लेके मैंने भी फिर दिरे दिरे और जॉब्स करके कुछ कभी पटा के बेचे, कभी राखियां बेची, कभी ऐसा कुछ करकर के जुगाड हो जाता था, वो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन ऐसे लगता है कि लगभग 1991 में मैंने ये डिसाइड किया कि अब यही करना है, और मैं उसके ब बातचीच से बहुत सारी किस्से, बहुत सारी चीजे निकलती है कि पटाखे बेचके और आखी बेचके, जरा क्यों ना आप यह जो आज की जनरेशन है और जिसमें जिनको सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी चाहिए वो तेजी तैयारी के साथ, मतलब उनको उनके लिए शा शकून ना दे, उसको शान्ती मिले ना मिले, उसको सुकून मिले ना मिले, वो चमत्लित हो जाए, वो हैरत में आ जाए कि यह ऐसे हरकत कैसे कर दी, तो यह जो एक चलन आजकल बहुत प्रचलित हो गया है, मुझे लगता है इस पे आप बहुत अधिकार से बोल सकते हैं कि य करिये, कोई बुराई नहीं है क्योंकि आज की तारिक में दिक्कत ये भी है कि संगीत के लिए बड़े-बड़े कलाकारों को 40 मिनट का समय मिल रहा है, लोगों के पास नहीं है अब 3 घंटे कि आप बैटके राग बिलावल गा रहे साब किती देड़ घंटे गाएंगे, नह बढ़ते हैं, तो सबसे पहला काम करते हैं अपना रियाज, जो पारंपरिक रियाज है, उसको छोड़ते हैं और फिर वो रट्टा मारो, फिर वो गणित और विज्ञान और अंग्रेजी ही हो जाता है संगीत भी उनके लिए, क्या तो आप इससे सहमत हैं और अगर सहमत हैं तो फिर इसका उपाय क्या होगा आपके नजर से? मीडिया के द्वारा या अन्यव प्लैटफॉर्म के द्वारा अपनी कला को जो भी है, जिसी भी स्तर की कला है, उसको लोगों के सामने रखने का एक मौका सबको मिल रहा है, और being student of political science, मुझे ऐसे लगता है कि ये democratization की process है, कुछ एक गिने चुने लोगों के हाथ में संगी कि प्रयोग परंपरा उनकी गिरत में रहना ये भी ठीक नहीं था, नहीं है, तो लोगों को चुनने दीजिए कि ये ठीक गा रहा है, ये ठीक बजा रहा है, ये ठीक बजा रही है, गा रही है, तो उन लोगों को आगे चलके काम मिलने की संभावना ये बहुत ज़्यादा कि having said this मुझे यह भी लगता है कि कायन की कला में especially मैं यह मानता हूं कि उसको जितना समय लगना है वो लगना ही है उसका कोई shortcut या उसका कोई tablet नहीं निकला अभी तक कि आपने एक tablet खाली तो 15 साल का रियाज आपका हो गया ऐसी सुविधा अभी अभी तक नहीं है और भगवान का घ्रपा है कि ऐसा नहीं हुआ है अपितक तो उतना समय तो देना पढ़ता है मेरे विद्यार्थियों को ये समझाता हूं कि देखिए आप एक दिन उटके ये नहीं लिखना ऐसी ही प्रक्रिया है, वो आत्मभान की प्रक्रिया है, खुद के बारे में जानने की प्रक्रिया है, जैसे बच्चे होते हैं, तो उनको हम बच्चों का खिलोना बड़े आसानी से बना देते हैं, कोई आया तो कहते हैं, बटा आखे कहा है आपकी, बटा नाक कहा है, बेटा कान कहा है तो वो बच्चा दिखाता है तो उसका उसकी वावाई होती है उसको बारे में बहुत प्यार दुलार बच्चे को मिलता है लेकिन जैसे आप बड़े होने लगते हैं तो आपको बताना नहीं पड़ता कि आपका नाग कहा है कान कहा है जैसे आप आत्मभान आ जाता है आप खुद के बारे में जागरुक होने लगते हैं लेकिन उसको समय लगता है ना तो वही समय गाना सीखने की प्रक्रिया में involved हैं तो कोई यह कहें कि मैं आज सीखने लगा हूं और छे मेने में मैं पंडित बन जाओं तो यह होने वाला नहीं है यह कुदरत के कानू के खिलाफ बात हैं तो कुदरत के कानून के खिलाफ तो कोई जा नहीं सकता मानों भी नहीं जा सकता तो गाने बजाने वाले तुक कि जाड की पत्ती तो मैं यह समझाता हूं कि जल्दबाजी ना करें गाना बजाना एक रोधारी का काम है भले लोग 40 मिनिट हैं आपका सु सुनेंगे तब उनको यह लगना चाहिए कि यह भीगा हुआ इंसान है यह जो गारा है वो सुर में भीगा हुआ गारा है यह जो गारा है वो लै में डूबा हुआ गारा है और यह अनभव आप दे सकते हो तो उसके लिए जिन लोगों की तयारी होती है वो टिकते हैं मेरे पास बाकि लोग भाग जाते हैं बिल्कुल और नया प्रयोग देखिए भाशा का जब हम लोग अलग-अलग भारत की अलग-अलग शेत्र के लोगों से बात बातचीत करते हैं तो उसमें कई चीज़ें सीखते हैं भीगा हुआ शब्ध पहली बार मैंने सुना कि सुरों में भीगा हुआ है दूबा हुआ है तो सुना था लेकिन यह भी प्रयोग मतलब होता है तो यह एक मेरी भी मेरे भी शब्दकोश में एक सम्रिद्धि हुई आज से बात करके समीर दुब्डे जी के साथ इस बातचीत में यहां पर एक ब्रेक लेते हैं और इस इंटर्व्यू के दूसरे हिस्से में हम बातचीत करेंगे एक साधू पर एक संत पर चुकि अगर पंडित जीतेंद्र अभिशेकी जिन से सीखने का सौभाग्य समीर जी को मिला उनके बारे में आप किसी भी कलाकार से बात करेंगे तो पहला शब्द जो होगा वो यही होगा कि वो तो साधू थे वो तो संत थे कैसे थे संत जीतेंद्र अभिशेकी कैसे थे शास्त्रिय कलाकार पंडित जीतेंद्र अभिशेकी और कैसे थे गुरू पंडित जीतेंद्र अबिशेकी के सारी बात्चीत इस इंट्रव्यू के दूसरे हिस्से में कल रात ठीक दस बजे एक बाद फिर हमसे जुड़िएगा